हेलो गाईज आज हम लोग देखेंगे डॉक्यमेंट में तीन रो और तीन कॉलम बाली एक टेबल इंसर्ट करें और संपूर्ण टेबल का बैकगराउंड करन कलर औरेंज में बदलें तो चलिए हम लोग चलते हैं Microsoft Word 2013 की और यह मैंने Microsoft Word 2013 का वर्कबुक ओपेन कर लिया है यहाँ पर हम लोग तीन रो और तीन कॉलम बाली टेबल इंसर्ट करेंगे तो सबसे पहले चलते हैं इंसर्ट टेबल की और Insert टेब में आके टेबल वाले Option पे क्लिक करेंगे यहाँ पर Insert टेबल पे क्लिक करेंगे यहाँ हमारा Insert टेबल का चार्ट खुल गया है यहाँ पर Number of Column में 3 टाइप करेंगे और Number of Row में 3 टाइप करेंगे okay पर click करेंगे जैसे ही हम लोग okay पर click करते हैं यहाँ पर हमें तीन रो और तीन कॉलम वाली table insert हो जाती है अब इनका background color orange में change करना है तो इससे पहले हम लोग table को select कर लेंगे यहाँ पर आके हमने plus वाले option पर click करके table को select कर लिया है इसके बाद स्रेडिंग वाले option पर क्लिक करेंगे और orange color को select करेंगे अब हम लोग देख सकते हैं guys कि हमारा जो table insert किया गया था इसका background color orange में change हो चुका है guys उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा इसलिए हमारे channel के वाई पी स्टीच को subscribe करें वीडियो को like करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें thank you for watching